हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो मेटो चैनल, गन पॉइंट पॉर्ण नॉलेच आज हम देखने वाले हैं, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि हमार जो टैली इयार्पी है, उसका नया वर्जन आ चुका है इसका नाम क्या है? टैली प्राइम तो आज हम देखने वाले हैं कि टैली प्राइम में कंपनी को कैसे क्रेट करें हम लोगों को टैली इयार्पी का तो आते ही है, बट अब यह तो चेंज हुचुका है टैली इयार्प्राइम में, तो इसमें कंपनी कैसे क्रेट करें तो इसमें company create करने के लिए जैसी आप Tally Prime को open करोगे तो आपके पास इस प्रकार का हम क्योंकि education version पर चला रहे हैं तो यह education edu लिखा रहा है अगर हम license version चलाएंगे तो यहाँ पर हमारा नाम आजाएगा तो यह education education नहीं आएगा यह देख रहे हो यह हमारा education version पर चल रहा है education mode पर तो अगर हम license चलाएंगे तो यहाँ पर education mode नहीं आगा है यहाँ पर लाइसेंस आएगा आप पर नाम आजाएगा जिस भी आपने से ले रखा होगा तो आज हम सीखने वाल है कि टैली प्राइम में company कैसे create करें तो जैसे कि हम टैली बे करते थे टैली यार्पी में करते थे सेम वैसे यहाँ पर लिखा हुआ देखो create company अभी तक कि मैंने इसमें कोई भी company नहीं बनाई है तो first company उनाएंगे create company, select remote company, specify path, select from drive तो path specify कर सकते हो remote company अगर आपने कोई online कर रखे तो उस case में select from drive अगर किसी drive में आपने डाड़ा रख रखा है अपनी company का तो वहाँ से आप उठा सकते हो तो हमें company create करने है तो company create करने के लिए हम क्या करेंगे create company के उपर click करेंगे या आप enter तो जैसी ही आप create company के उपर click करते हो तो आपके पास कुछ इस प्रकार का interface आएगा यहाँ पर आप से क्या हो रहा है आपकी company का name उसके बाद mailing address and then address तो जो भी आपका address है वह आप type कर लोगे तो इस पर आप से state पूछ रहा है कि आपकी state कौन सी है तो आपको सारी details डाल के यहाँ पर financial year beginning from कि आपको financial year कब से चालू होता है और books beginning from आपकी books कब से चालू होती है तो हमारी generally एक अप्रेल से start होती है तो अगर आपने अपना business year के बीच में से start किया है तो वहां से आपकी books start होगी तो आप books beginning from वहां से change कर सकते हैं तो क्योंकि मैं अभी एक अप्रली रखने दे रहा हूं तो ब्रेस क्रंजी symbol जो भी आप करेगा कि गाइस यहां पर फॉर्मल नाम अंट्रे बगर आ गया और इसमें अगर और डालना चाहते हो आप तो आपको क्या प्रेस करना है आपको f12 प्रेस करना है तो यहां पर आपका प्रोवाइड कॉंटेक्ट डिटेल्स यह तो वहां पर आई रहा है अगर आपका पासवर्ड वगरा लगाना चाहते हो तो इसको यह कर दोगे युजर कंट्रोल प्रोवाइड अडिशनल बीस क्रेंसी डिटेल्स तो यह जैसे हमारी पैलेट यार्पी यार्पी में आते थ यहां पर जो टैली प्राइम है यहां पर यह अनेबल रहता है तो इस तरीके से रहेगा तो आपको उसके बाद आपनी सारी डिटेल्स डालने बाद कुछ नहीं करना है आपको क्या करना है कंट्रोल ए या फिर आप एंटर एंटर करके इसको एक्सेप्ट कर सकते हो तो जैस आप अकाॉंट इंटी करना चाते हो इन सब चीज को करना चाते हो इन्हieve घञकर करना करना चाते हो सिरफ आप accounts maintain करना चाहते हो या bill wise entry करना चाहते हो कैसे करना चाहते हो या inventory maintain करना चाहते हो integrate accounts with inventory करना चाहते हो तो जो भी आपको करना है उस तरीकी के वह उसके बाद अपने आप यह window open हो जाएगी अगर आपको और additional details चाहिए तो यहाँ पर show more details का option है इसको yes करोगे तो आपके पास और additional details आ चाहेंगी और अगर आप और भी features देखना चाहते हो कौन कौन से हैं तो यह बागी कि सारे features आगे जितने भी मारे features enable थे पहले तो जिसको आप use कर सकते हो otherwise यह by default यहाँ पर no रहता है यहाँ पर सिरफ आपके पास यह सारी features open रहते हैं अगर आप open करना थे तो आप पर show more details के आप पर सकते हो यहाँ पर कुछ लिए करना आपको yes कर रखा है yes करने के वाद आपको यहाँ पर detail पूछ रहा है कि आप GST registration की details क्या है आपकी तो जो भी आपकी details है आप वह details डालके accept कर सकते हो इसको accept करोगे तो आपकी company बन रही है तो आप देख सकते हो gateway टैली हमारे side where आ रहा है right hand side पर और उसके left hand side पर क्या company की information आ रही है हमारे पास क्यों गाइस अब आप यहाँ पर मास्टर्स में क्रिएट कर सकते हो लेजर्स वगेरा क्रिएट कर सकते हो वाउचर्स क्रिएट कर सकते हो banking entry balance sheet वगेरा सब पुछ आ गया है तो हमारे मेंली तो था company क्रेट करने का वह यह तरीका था और अगर आप पंपनी को अल्टर करना चाहते हो तो आपको कुछ नहीं करना है जैसा कि हम पहले करते थे यहां पर अल्टर कर जाओंगे आपको क्या करना है अगर company अल्टर करना चाहते हो तो आपको एफ3 प्रेस करना है तो जैसे आप एफ3 प्रेस करोंगे तो वह आप आप से पूचेगा company create करनी है यह कोई Company shut करनी है यह company alter करनी है यह company select करनी है तो अगर आप company में कुछ change करना चाहते हो तो आपको क्या करना है । अल्टर company के ऊपर click करना है अल्टर company के ऊपर click करोगे तो आपको यहां नाम वापिस अल्टरेशन के विंडो पर लेके चला जाएगा तो यहां पर आप कुछ चेंज करना चाहते हो तो वह आप चेंज कर सकते हो और वापिस आपको पुढ़ी करना है एंटर एंटर करके एकसेप्ट कर लोगे तो आपके वह अल्टरेशन जो भी आपने किया होगा तो वह सेव हो जाएगा के गाईस तो आज के लिए इतना ही आयोप आप लोग समझ चुके होंगे टैली प्राइम पर हम कंपनी कैसे क्रेट करें अपने आने वाली वीडियो में हम देखेंगे की वाउचर्स की एंटरी कैसे कर सकते हैं और लेजर्स लेजर्स कैसे क्रेट कर एंटरी कैसे करें यह सब देखने वाले हैं तो आज के लिए इतना ही मिलते हैं अपनी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू सो मच